नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेषनाथ पंडित। आप देख रहे हैं STICHING & TECHNICAL चैनल। आज के इस वीडियो में शर्ट की परफेक्ट कटिंग करके दिखाएंगे, सबसे अलग और आसान तरीके से। यह है दोस्तों मैजिक पेन, जिससे हम मार्किंग करके दिखाएंगे। आप इसे अमेजोन या फ्लिपकार्ट से मंगवा सकते हैं या किसी बड़े सिलाई मटेरियल्स दुकान से भी ले सकते हैं। इस मार्कर पेन का कलर बहुत ही आसानी से निकल जाती है प्रेस करने के बाद। एक बात और बताना चाहते हैं दोस्तों, अगर आपको इस पेन का ज़्यादा यूज है जब भी एक पैकेट मंगाएं, इसलिए कि दो तीन महीने में ये ख़राब हो जाती है। इसमें पचास पीस रिफिल होती है। अस्सी सेंटीमीटर फैब्रिक है डबल फोल्ड में, यानी कि एक साठ फैब्रिक है। तो ऐसे हम फोल्ड में ही मार्किंग करेंगे। तो इस तरीके से आपको फैब्रिक को अच्छे से बैठा लेना है। पहले लंबाई है अट्ठाईस इंच, एक इंच माइनस कर लेंगे शोल्डर के लिए। उसके बाद हम सत्ताईस इंच पे मार्किंग करेंगे लंबाई का। तो ऐसे मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद प्लस कर लेंगे हाफ इंच हेम फोल्ड के लिए। यहाँ पे ओपन शर्ट बनाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से हम सीधा एक मार्किंग करेंगे। तो किनारी हम छांट देंगे, उसके बाद हम सीधा मार्किंग करेंगे ऐसे। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो इस तरीके से हम मार्किंग कर लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ऊपर ऐसे मार्किंग करेंगे बिल्कुल सीधा। चेस्ट है अड़तीस इंच, अड़तीस को हम चार भाग करेंगे, साढ़े नौ इंच, हाफ इंच माइनस करके आर्म होल की मार्किंग करेंगे। चेस्ट का चौथा हिस्सा करने के बाद सभी साइज में अलग-अलग प्लस माइनस करना पड़ता है। इसका हिसाब आप यहाँ पे स्क्रीन पर देखिए और बारीकी से समझिए। ऊपर से पेट की लंबाई है साढ़े सत्रह इंच, तो साढ़े सत्रह में एक इंच हम माइनस कर लेंगे शोल्डर के लिए। उसके बाद हम साढ़े सोलह पे मार्किंग करेंगे पेट का। साइड ओपन करने के लिए ढाई से दो इंच पे आप मार्किंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों इस मार्किंग को हम सीधा कर लेंगे ऐसे। हमारे इस चैनल पे लेडीज जेंट्स सभी के लिए जैसे पैंट शर्ट कुर्ता डिजाइनिंग का ब्लाउज सलवार सूट, बच्चों की आइटम कटिंग और स्टिचिंग करके दिखाए जाते हैं फार्मूले के साथ।
अब यहाँ पे दोस्तों आप बारीकी से समझिए कि फ्रंट पल्ला ऊपर को क्यों चढ़ने लगता है। तो इसलिए यहाँ पे हम तीन सूत फ्रंट को डाउन कर देंगे जिसे फ्रंट न उठे। होता क्या है कि जब हम फ्यूजिंग करते हैं तो फ्यूजिंग थोड़ा बहुत तो खींच ही लेता है, तो इसलिए फ्रंट उठने लगती है। उल्टे सीधे कपड़े में फोल्डिंग वाले प्लेकेट बनाने के लिए आप इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो उसमें हमें कितना मार्जिन देना होता है, अब आप यहाँ देखिए बारीकी समझिए। सवा इंच का प्लेकेट बनाएंगे, प्लस करेंगे हम पाँच सूत जिसे हम फोल्ड करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम दो इंच में एक सूत कम पे मार्किंग कर लेंगे टोटल ऐसे। उसके बाद हम सवा इंच का प्लेकेट बनाएंगे तो सवा इंच को हाफ कर लेंगे तो पाँच सूत, यानी कि पाँच सूत पे हम एक मार्किंग कर लेंगे ओवरलैप के लिए, जिसे हम तलपट भी कहते हैं। उसके बाद हम ऊपर भी एक मार्किंग कर लेंगे दो इंच में एक सूत कम। नीचे भी हम एक मार्किंग करेंगे दो इंच में एक सूत कम। चलें अब हम इस मार्किंग को सीधा कर लेते हैं। तो इस तरीके से आपको इस मार्किंग को सीधा कर लेना है। अब यहाँ भी हम एक मार्किंग करेंगे ओवरलैप के लिए। चेस्ट अड़तीस, तो अड़तीस को हम चौथा हिस्सा कर लेंगे। चौथा हिस्सा करने के बाद साढ़े नौ पे हम मार्किंग करेंगे। तो इस तरीके से साढ़े नौ पे मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों बारीकी समझिए, टाइट फिटिंग के लिए सवा इंच, मीडियम फिटिंग के लिए पौने दो इंच और लूज फिटिंग के लिए सवा दो इंच से ढाई इंच तक आप रख सकते हैं। चलें अब हम मीडियम फिटिंग के लिए पौने दो इंच पे मार्किंग कर लेते हैं ऐसे। तो हम पेट की मार्किंग कर लेते हैं। तो पेट है छत्तीस इंच, तो छत्तीस को हम चौथा भाग करेंगे नौ इंच। तो नौ इंच पे हम पहले एक मार्किंग करेंगे। तो इस तरीके से हम नौ इंच पे मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद चेस्ट में पौने दो इंच पे मार्किंग किए थे तो पेट में भी पौने दो इंच पर मार्किंग करेंगे। नीचे बॉटम की मार्किंग करने के लिए टोटल चेस्ट को हम नाप लेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ग्यारह इंच तीन सूत है, तो ग्यारह इंच तीन सूत पे हम एक मार्किंग करेंगे। अब यहाँ पे नीचे भी हम एक मार्किंग कर लेंगे ऐसे। चलें अब हम चेस्ट और पेट की शेप दे देते हैं। तो इस तरीके से स्केल को ऊपर नीचे हम सरका कर देख लेंगे कि दोनों का मैचिंग कहाँ पे कर रहा है। तो इस तरीके से हम मैचिंग कर लेंगे, बिल्कुल बॉटम, पेट और चेस्ट को ऐसे बैठा लेंगे। तो इस तरीके से बैठाने के बाद हम मार्किंग कर लेंगे।
साइड ओपन करने के लिए इस तरीके से हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद एक मार्किंग करेंगे, वहीं से हम शेप देंगे ऐसे। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। कॉलर है सोलह, तो सोलह को हम साढ़े पाँच भाग करेंगे, तीन इंच में एक सूत कम। तो इस तरीके से हम नेक विड्थ यानी कि गले की चौड़ाई रखेंगे तीन इंच में एक सूत कम। नेक डिप यानी गले की गहराई ढाई इंच रखेंगे, जैसे नेक विड्थ से दो सूत कम। यह है दोस्तों आर्म होल शेपर। ऐसे अगर आर्म होल शेपर के साथ पूरे स्केल सेट बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वीडियो देख सकते हैं और अपने आप से स्केल सेट बना सकते हैं। चलें अब हम शोल्डर देख लेते हैं। तो शोल्डर है अट्ठारह इंच, अट्ठारह को हाफ करेंगे नौ इंच, प्लस करेंगे ओवरलैप के लिए पाँच सूत, काज पट्टी और बटन पट्टी के लिए। अब यहाँ पे दोस्तों हम नौ इंच पाँच सूत पे ऐसे मार्किंग कर लेंगे। चलें अब हम शोल्डर डाउन कर लेते हैं। तो शोल्डर डाउन हम करेंगे दो इंच। शर्ट की नाप लेते समय आपको यह भी देखना होता है कि शोल्डर कितना डाउन है। किसी किसी का शोल्डर ज़्यादा डाउन होता है और किसी किसी का शोल्डर कम डाउन होता है। जैसे पौने दो इंच, दो इंच, सवा दो इंच, ढाई इंच तक का भी शोल्डर डाउन होता है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए शोल्डर डाउन करना चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों आप बारीकी से समझिए कि आर्म होल का शेप देने का सही तरीका क्या है। तो इस तरीके से हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद ऊपर हम नाप लेंगे, जितना भी होगा उससे हम यहाँ पे मार्का करेंगे पौना इंच छोड़कर। तो इस तरीके से पौना इंच छोड़ देंगे, उसके बाद हम मार्किंग कर लेंगे ऐसे शेप के लिए। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। तो इस तरीके से हम आर्म होल शेप को बैठा कर देख लेंगे और उसी शेप में हम मार्किंग करेंगे। अगर आप इस तरीके से आर्म होल में शेप देते हैं तो फ्रंट पार्ट में झोल कभी नहीं आएगी। इस तरीके से मार्किंग पूरा हुआ। चलें अब हम कटिंग कर लेते हैं। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिसे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ में लाइक शेयर करना ना भूलें प्लीज़। आपका एक लाइक शेयर ही हमारे मेहनत का फल होता है। हमारे इस चैनल पे लेडीज जेंट्स सभी के लिए जैसे पैंट शर्ट, कुर्ता डिजाइनिंग का ब्लाउज, सलवार सूट, बच्चों की आइटम कटिंग और स्टिचिंग करके दिखाए जाते हैं फार्मूले के साथ, जिसे आप आसानी से समझ सकते हैं और कटिंग कर सकते हैं।
अगर आपको सिलाई या कटिंग करते समय कहीं भी कोई दिक्कतें आती है तो आप हमें कमेंट करके बताएँ, हम आपके आने वाले हर समस्या का समाधान करके दिखाएंगे सबसे अलग और आसान तरीके से। तो इस तरीके से फ्रंट पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अब हम बैक पल्ले की कटिंग करेंगे। ये फैब्रिक था दोस्तों डबल अर्ज का, तो जहां से हम फ्रंट पार्ट निकाले थे उसी के साइड से बैक पल्ले भी निकाल लेंगे। जैसे 40-42 इंच चेस्ट तक का भी हम इस तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो अब दोस्तों हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे फैब्रिक को। सबसे पहले आपको ये देखिए 5 सूत हम छोड़ देंगे ओवरलैप के लिए, उसके बाद हम नाप लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि 10 इंच 5 सूत है ओवरलैप छोड़ने के बाद। तो 10 इंच 5 सूत पे हम ऐसे एक मार्किंग कर लेंगे। इस फार्मूले से आप किसी भी साइज के लिए शर्ट की ओवरलैप का मार्किंग कर सकते हैं। इससे आपको फ़ायदा ये होगी कि देखे होंगे कि कभी ओवरलैप यानी कि तलपट ज़्यादा चढ़ जाता है और कभी फटने लगती है, तो ये सब दिक्कतें इसमें कभी नहीं आएगी। अब यहाँ पे दोस्तों उसी मार्किंग पे हम ऐसे बैठा लेंगे। तो इस तरीके से हम उसी मार्किंग पे अच्छे से बैठा लेंगे। अब यहाँ पे आप बारीकी से समझिए, अगर आपको नॉर्मल शोल्डर रखना है तो हाफ इंच डाउन कर लेंगे। अगर आपको शोल्डर की चौड़ाई बढ़ाना है तो उसी हिसाब से डाउन कर लेंगे। जैसे हाफ इंच, एक इंच, पौना इंच, जितना ही आप डाउन करेंगे उतना ही शोल्डर की चौड़ाई बढ़ती जाएगी। तो इस तरीके से हम हाफ इंच डाउन करके एक मार्किंग कर लेंगे सीधा। अब यहाँ पे हम नाप कर भी देख लेंगे, बैक से पाँच सूत एक्स्ट्रा होना चाहिए ओवरलैप के लिए। नीचे भी हम नाप कर देख लेंगे, यहाँ भी पाँच सूत होना चाहिए ओवरलैप के लिए। तो इस तरीके से मार्किंग करने के बाद हम बैक शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो अब यहाँ पे दोस्तों शोल्डर का हाफ कर लेंगे 9 इंच, प्लस कर लेंगे 3 सूत। तो इस तरीके से हम मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद हम इस तरीके से शेप देंगे बैक में। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, इससे फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है और फिनिशिंग भी अच्छी आती है। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ में लाइक शेयर करना न भूलें प्लीज़। बैक में दो सूत कम इसलिए करते हैं कि बहुत से शर्ट को देखे होंगे कि पहनने के बाद बैक लटकने लगता है, तो वो सब दिक्कतें इसमें कभी नहीं आएगी।
कटिंग करने के लिए सबसे ज़रूरी होती है कि शेप कहाँ पे कितना देना है और कैसे देना है। अगर इन बातों को आप ध्यान में रखते हुए मार्किंग करते हैं तो आपकी शर्ट या पैंट की कटिंग बिल्कुल परफेक्ट आएगी और उसमें फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और फिटिंग भी अच्छी आएगी। चलें अब हम शोल्डर यानी तीरे की कटिंग करते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से सीधा कर लेना है एक साइड में, फिर उसे हम कटिंग कर लेंगे। अगर आपको सिलाई या कटिंग करते समय कहीं भी कोई दिक्कतें आती है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपके आने वाले हर समस्या का समाधान करके दिखाएंगे सबसे अलग और आसान तरीके से। आपके सभी कमेंट्स को हम देखते हैं और उसकी उत्तर भी देते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से शोल्डर को हम बैठा लेंगे अच्छे से। इस फार्मूले से आप किसी भी साइज का और कितना भी चौड़ा पतला शोल्डर आपको बनाना है तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। फ्रंट पल्ले से साढ़े तीन से पौने चार इंच पर आप मार्किंग कर लेंगे ऐसे। इस फार्मूले को आप सभी साइज में यूज कर सकते हैं। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद हम कटिंग कर लेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों दोनों पल्ले के लिए हम मार्जिन देंगे पौना इंच, यानी कि तीन सूत हम शोल्डर में मार्जिन लेंगे और तीन सूत बैक में लेंगे, दोनों मिलाकर पौना इंच हो गया। तो पौना इंच हम ऐसे ओवरलैप कर लेंगे। उसके बाद हम फ्रंट को ऐसे बैठा लेंगे। अब यहाँ पे फ्रंट में भी हम पौना इंच का एक मार्किंग करेंगे। उसके बाद उसी मार्किंग पे हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे शोल्डर को। अगर आप इस तरीके से शोल्डर की कटिंग करते हैं तो उसमें फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है, कहीं भी झोल नहीं आएगी। बहुत से शोल्डर देखे होंगे कि जब हम प्रेस करते हैं तो वहाँ पे शोल्डर बैठ नहीं पाती है, तो वो सब दिक्कतें इसमें कभी नहीं आएगी। अब यहाँ पे हम ऐसे मार्किंग कर लेंगे। इस तरीके से आप शोल्डर की मार्किंग और कटिंग करके एक बार जरूर देखिएगा कि फिटिंग कैसी आती है। अब यहाँ पे दोस्तों जो हमने मार्किंग की है, अब इस तरीके से शेप में, यहाँ पे शेप में हम कटिंग करेंगे, मार्किंग करेंगे। बहुत से आप देखे होंगे कि यहाँ पे सीधा स्केल लगाकर मार्किंग और कटिंग की जाती है, तो वो बिल्कुल गलत है।
चलें अब हम शोल्डर को भी बैठा कर देख लेते हैं। तो इस तरीके से हम शोल्डर को बैठाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा पॉइंट इसकी निकल रही है तो इसको हम कटिंग करके निकाल देंगे ऐसे। फिर हम इसको बैठा लेते हैं। बैठाने के बाद यहाँ पे बिल्कुल ऐसे सीधा होना चाहिए। फिर हम फ्रंट को भी बैठा लेंगे ऐसे। यहाँ भी हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से शोल्डर की कटिंग पूरा हुआ। चलें अब हम स्लीव यानी आस्तीन की कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम फैब्रिक को बैठा लेंगे। ऐसे क्रॉस में भी कटिंग कर लेते हैं और अगर फैब्रिक ज़्यादा है तो हम सीधा ग्रे लाइन में कटिंग करेंगे। चेस्ट के हिसाब से आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो चेस्ट है अड़तीस, तो चौथा हिस्सा करेंगे साढ़े नौ इंच। आर्म होल में हाफ इंच माइनस किए थे, बाई शेप के लिए पौना इंच माइनस करेंगे। इस फार्मूले से आप सभी साइज के लिए बाई शेप की मार्किंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम पौने नौ इंच पे एक मार्किंग करेंगे। फैब्रिक को अच्छे से बैठा लेंगे। सबसे पहले ऊपर एक मार्किंग कर लेंगे ऐसे। उसके बाद हम पौने नौ इंच पे बाई शेप की मार्किंग करेंगे। चेस्ट का चौथा हिस्सा से पौना इंच कम। अब यहाँ पे दोस्तों हाफ कर लेंगे। हाफ करने के बाद चार इंच तीन सूत पे आस्तीन की स्लोप देंगे। इस फार्मूले से आप सभी साइज के लिए शेप दे सकते हैं। तो यहाँ भी हम मार्किंग कर लेंगे। आस्तीन है चौबीस इंच। अब यहाँ पे दोस्तों आर्म होल की जो हम सिलाई लगाएंगे वो पक्का सिलाई लगाएंगे। तो पक्का सिलाई लगाने के लिए पौना इंच मार्जिन लेंगे एक्स्ट्रा। कफ की चौड़ाई है सवा दो इंच, तो सवा दो इंच हम मार्किंग से ऊपर निकाल देंगे इंची टेप को। उसके बाद हम चौबीस इंच पे मार्किंग करेंगे स्लीव के लिए। उसके बाद हम प्लस कर देंगे मार्जिन अलग से। अब यहाँ पे दोस्तों नौ इंच कफ बनाएंगे तो नौ का आधा कर लेंगे साढ़े चार इंच, तो साढ़े चार इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पौना इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे मीडियम फिटिंग के लिए। अगर आपको लूज फिटिंग बनाना है तो एक इंच लेंगे और टाइट फिटिंग के लिए हाफ इंच लेंगे। चलें अब हम स्केल से शेप दे देते हैं कि शेप हम किस तरीके से देंगे। अब आपको शेप देते समय स्केल को ऊपर नीचे सरका लेंगे कि कहाँ पे शेप सही आ रही है, तो उस तरीके से हम शेप देंगे आस्तीन के लिए। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिसे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ में लाइक शेयर करना न भूलें प्लीज। अब यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे यहाँ तक। उसके बाद एक मार्किंग कर लेंगे दोनों मार्किंग को मिलाकर।
चलें अब हम यहाँ पे थोड़ा सा शेप देते हुए मार्किंग करते हैं। बहुत से लोग गलतियाँ कर जाते हैं कि सीधा स्केल यहाँ लगाते हैं, तो वो बिल्कुल गलत है। उससे क्या होता है कि कफ लगाने के बाद और जब हम प्रेस करते हैं स्लीव को, आस्तीन को, तो सही से नहीं बैठ पाती है। चलें अब हम आर्म होल वाले एरिया को शेप दे देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत से लोग दो इंच ढाई इंच पे मार्किंग करके फिर शेप देते हैं, तो वो बिल्कुल गलत है। शेप देने का सही तरीका है सवा से डेढ़ इंच, तो हम डेढ़ इंच पर ऐसे शेप दे देंगे। अगर आपको ज़्यादा हेवी साइज बनाना है तो पौने दो इंच, दो इंच लास्ट, उससे ज़्यादा नहीं। फ्रंट शेप के लिए एक इंच पे मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद हम इस तरीके से शेप देते हुए एक इंच पे ले जाकर ऐसे मिला लेंगे। यहाँ भी हम ऐसे घुमा लेंगे शेप देते हुए। अगर आप इस तरीके से आस्तीन की शेप देते हैं तो फ्रंट क्रॉस के पास जो झोल आने लगती है वो दिखते इसमें कभी नहीं आएगी। अगर आपको सिलाई या कटिंग करते समय कहीं भी कोई दिक्कतें आती है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपके आने वाले हर समस्या का समाधान करके दिखाएंगे सबसे अलग और आसान तरीके से। सेंटर के लिए एक कुटका लगा लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आस्तीन की शेप कितनी अच्छी आई है। तो इस तरीके से शेप आस्तीन की होना चाहिए। यहाँ भी थोड़ा सा शेप होना चाहिए ऐसे। उसके बाद हम जो चौकपट्टी के लिए कटिंग करते हैं तो ऐसे जो कटिंग होता है वो बिल्कुल गलत होता है, तो आपको इस तरीके से कटिंग करना है। यहाँ कफ के पास जो है बिल्कुल बराबर होना चाहिए। यहाँ पे साढ़े तीन है तो इधर नाप कर देख लेंगे चार इंच, यानी कि हाफ इंच ज़्यादा होना चाहिए ऐसे। चौकपट्टी की लंबाई रखेंगे टोटल पाँच इंच। अगर आपको डबल चौकपट्टी बनाना है तो तीन सूत कम पे कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से हम तीन सूत कम पे कटिंग कर लेंगे। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। आस्तीन और आर्म होल की एरिया नाप कर देख लेते हैं कि इस फार्मूले से कटिंग करने से परफेक्ट आती है या नहीं। तो यहाँ पे हम मार्जिन छोड़ देंगे। मार्जिन छोड़ने के बाद हम इस तरीके से नापेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं पौने दस इंच, तो पौने दस इंच आस्तीन की एरिया है। तो हम आर्म होल को भी नाप कर देख लेते हैं कि सही है या गलत। तो इस तरीके से हम शोल्डर को मार्जिन लेते हुए ऐसे पैच कर लेंगे।
उसके बाद हम फ्रंट पार्ट को ऐसे अच्छे से बैठा लेंगे। यहाँ भी हम मार्जिन जितना लिए थे पौना इंच, तो पौना इंच मार्जिन हम ले लेंगे तलपट, यानी कि ओवरलैप कर लेंगे ऐसे। उसके बाद हम यहाँ भी नापेंगे, यहाँ भी मार्जिन छोड़ते हुए नाप लेंगे ऐसे। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं पौने दस इंच बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, इस फार्मूले से आप भी एक बार शर्ट की कटिंग करके ज़रूर देखिएगा। चलें अब हम शर्ट की बाकी खर्चे भी निकाल लेते हैं। तो कफ की चौड़ाई है सवा दो, तो सवा दो का साढ़े चार प्लस मार्जिन ले लेंगे, थोड़ा एक्स्ट्रा ही कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ से हम कफ के लिए कटिंग कर लेंगे। हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ में लाइक शेयर करना न भूलें प्लीज़। चलें अब हम शोल्डर के दूसरे पल्ले को भी कटिंग कर लेते हैं यहाँ से। हमारे इस चैनल पे लेडीज जेंट्स सभी के लिए जैसे पैंट शर्ट, कुर्ता, डिजाइनिंग का ब्लाउज, सलवार सूट, बच्चों की आइटम कटिंग और स्टिचिंग करके दिखाए जाते हैं फार्मूले के साथ, सबसे अलग और आसान तरीके से। अगर आपको सिलाई या कटिंग करते समय कहीं भी कोई दिक्कतें आती है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपके आने वाले हर समस्या का समाधान करके दिखाएंगे सबसे बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ से हम कॉलर के लिए फैब्रिक निकाल लेंगे। उसके बाद हम पॉकेट के लिए भी खर्चे निकाल लेते हैं। पॉकेट की चौड़ाई रखेंगे पाँच इंच, मार्जिन प्लस कर लेंगे। उसके बाद हम थोड़ा एक्स्ट्रा ही कटिंग कर लेंगे। फिर हम इस तरीके से यहाँ पे सीधा कर लेंगे ऊपर वाले हिस्से को और ऐसे हम फोल्ड कर लेंगे। कम से कम पौना इंच का फोल्ड करेंगे। पॉकेट की चौड़ाई से तीन से चार सूत यानी हाफ इंच हम प्लस कर लेंगे लंबाई में। उसके बाद प्लस कर लेंगे हाफ इंच मार्जिन। फिर हम कटिंग कर लेंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों।